आकाशवाणी दिल्ली प्रस्तुत करता है विशेष कार्यक्रम Watan Ke Rakhwale. प्रायोजक Ardh Sainik Welfare Trust.
दिल में वतन है, सर पर कफन है। तिरंगे की कसम है, सजग है, होशियार है। हम भारत के प्रहरी, वतन के पहरेदार हैं। Watan Ke Rakhwale हम हैं अर्ध सैनिक, Watan Ke Rakhwale. हम हैं अर्ध सैनिक, हम हैं अर्ध सैनिक, हम हैं अर्ध सैनिक।
नमस्कार सभी श्रोताओं का बहुत बहुत स्वागत है हमारे साथ जुड़ने के लिए। हर शनिवार की शाम ठीक पाँच जब बजते हैं तो Watan Ke Rakhwale कार्यक्रम हमारे खास गेस्ट के साथ रमा पांडे और मैं निशा तंवर यहाँ पर पहुंच जाते हैं आपसे बातें करने के लिए। वैसे रमा, जब भी हम Watan Ke Rakhwale ये नाम लेते हैं ना, और खास तौर पर आज जब मैं मेट्रो से यहाँ पर आ रही थी, रास्ते में देखा एक जवान हमारे खड़े हैं, हाथ में उनकी उनकी उनका वेपन है और ऐसे सीना तान कर, हाइट उनकी तकरीबन छह फीट, वो इस तरह से गार्ड कर रहे हैं। सामने से एक छोटा सा बच्चा उन्हें मुस्कुराते हुए देखकर निकल जाता है और वो भी मुस्कुरा देते हैं। तो मतलब ये जवान जितने ऊपर से ऐसा लगता है कितने कठोर, सुपर स्ट्रांग है, लेकिन उनका दिल ना वही बच्चे जैसा ही है।
हम्म।
<laughs>
जी, मैं हूं आपके साथ रमा पांडे, Rainbow इंडिया 102.6 एफएम पर Watan Ke Rakhwale शो चलता रहेगा अपनी गति से, रफ्तार से छह बजे तक।
जी।
निशा बिल्कुल ठीक कहा, हम जाते हैं, आते जाते कई बार हमारे जो सैनिक हैं उनको देखते हैं और अगर हम उन्हें मुस्कान देते हैं ना, मैंने बहुत बार देखा है, कई बच्चों को भी देख, देखा है कि वो उनको मुस्कान दे रहे हैं तो वो उनको आ, मतलब वापस देते हैं मुस्कान, या वेव करेंगे तो वेव करेंगे, जय हिंद कहेंगे तो जय हिंद कहेंगे, तो एक अलग तरह का माहौल हो जाता है।
हम्म। हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। करेक्ट। हम्म।
और जब हमेशा हम कहते हैं कि वर्दी में हम किसी सैनिक को देखते हैं तो मैं ये सोचती हूँ कि हमारे अंदर तो एक जज्बा भी आता है, हम सम, सम्मान भी करते हैं उस वर्दी का, लेकिन एक जवान जब उस वर्दी को पहनते हैं तो क्या फीलिंग्स होती होंगी।
हम्म, हम्म। हम्म। हाँ। क्या फीलिंग्स होती होंगी उनके, उस उस वर्दी को हासिल करने का पूरा प्रोसेस कितना मुश्किल होता है।
हम्म। संघर्ष है पूरा, है ना, बट वो मजबूती के साथ उस संघर्ष को <laughs> आगे बढ़ते जाते हैं क्योंकि आगे तो बहुत कुछ करना है उन्होंने।
हाँ, एक संघर्ष है। और सच में जो भी लोग उनकी आंखों के सामने से गुजर रहे हैं, छोटे बच्चे जब जाते हैं तो अपने परिवार को वो उन्हीं में ढूंढ लेते हैं, मानो कि अब दूसरों के बच्चों में अपने बच्चे के दर्शन हो गए।
हम्म।
यही है हमारे जवानों की खासियत, खूबियां। और एक खास गेस्ट जो हमारे पास, हमारे साथ इस वक्त इन द यूनिफॉर्म मौजूद है। अब तो हमें कॉम्प्लेक्स तो नहीं हो रहा ना रमा?
<laughs> नहीं हो रहा, लेकिन यकीन मानो एक टाइम था जब मैं खुद सेना में भर्ती होना चाहती थी, लेकिन अब मैं देखती हूँ कि हमारे जब सैनिक आते हैं, चाहे वो आर्म फोर्सेस हों, पैरामिलिट्री से हों, बीएसएफ से हों, कहीं से भी हों, तो मुझे लगता है कि अरे भाई बहुत काम करना पड़ता है, जल्दी उठना पड़ता है, आयर वुमन मुझे बनना पड़ता <laughs> जो अब लगता है कि कैसे कर पाते उस समय।
<laughs> वाह। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। बहुत मुश्किल होता, लेकिन हाँ यही मुश्किलों से जुड़ी हुई बातें आज हम यहाँ पर करेंगे और हमारे खास गेस्ट से जल्द ही आपको मिलवाएंगे, है ना रमा?
हम्म।
और आप भी याद रखें हमारा नंबर वो खास जिसके थ्रू आपको हमारे साथ जुड़ना होता है,
जी, triple nine double zero six zero five zero six.
तो आप फिलहाल ये खूबसूरत गाने के साथ इस खूबसूरत प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं। आप हमारे साथ बने रहिए, जल्दी आपको हमारे आज के गेस्ट से मिलवाएंगे। ये है प्रोग्राम Watan Ke Rakhwale.
अर्ध सैनिक कैंटीन रिटायर्ड सुरक्षा बल के अफसरों और जवानों के पुनर्वास की दिशा में एक सार्थक कदम है।
आज सिर्फ चार सालों में 600 कैंटीन स्थापित हो चुकी हैं, जिससे सुरक्षा बल के सैकड़ों कर्मियों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रोजगार मिल रहा है।
अनुशासन और सच्चाई के नियमों पर बनी ये कैंटीन देश के कोने कोने में नागरिकों को उचित मूल्य पर बेहतरीन ग्रोसरी एवं अन्य उत्पाद उपलब्ध करवा रही है।
अधिक जानकारी के लिए हमें आज ही संपर्क करें। आओ देश की सेवा करें।
Ardh Sainik Welfare Trust का एक कल्याणकारी कदम सेल का एक प्रतिशत सैनिक विधवा सहायता कोष के लिए रखा जाता है।
तो Ardh Sainik Welfare Trust के साथ आपको कैसे जुड़ना है ये सब सुनकर आपको पता चलता रहता है। बट I उम्मीद करती हूँ कि आपने हमारे प्रोग्राम के साथ जुड़ने वाला नंबर भी ध्यान से सुन लिया होगा। वही नंबर है जिस पर जब हम सवाल पूछेंगे आपको जवाब देना होगा और आपके पास एक मौका होगा एक गिफ्ट हैम्पर, छोटा सा गिफ्ट हैम्पर अपने लिए जीतने का। नमस्कार एंड welcome back. आप सुन रहे हैं Watan Ke Rakhwale रमा और निशा के साथ।
और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है निशा कि इसी प्रोग्राम में हम वो क्वेश्चन मतलब बातें करेंगे तो उसी में से हम कोई क्वेश्चन लेंगे, तो ध्यान से सुनना है।
हम्म। हाँ,
इस प्रोग्राम को छह बजे तक चलेगा। और जैसा कि हमने कहा था कि आज हमारे साथ हमारे अतिथि भी रहेंगी, हमारे गेस्ट भी हैं। बीएसएफ हेडक्वार्टर दिल्ली से public relation officer deputy commandant Rajkumar Pathak ji, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत शुक्रिया रमा जी और निशा जी।
और निशा, जैसा कि हम जानते हैं बीएसएफ का रेजिंग डे भी बस आने वाला है, सेलिब्रेशन छाया हुआ है चारों तरफ, बीएसएफ तो सेलिब्रेट कर रहा है।
आने वाला है। हम्म।
पाठक जी से बहुत सारी बातें करने वाले हैं हम बीएसएफ के बारे में, लेकिन मैं ये भी जानना चाह रही हूँ राजकुमार जी आपसे कि जैसा मेरे दिमाग में था कि अगर हम ज्वाइन करते हैं तो हमें बहुत हार्ड वर्क करना पड़ेगा, चाहे वो आर्म फोर्सेज हों, पैरामिलिट्री फोर्सेज हों, ये हो वो हो, तो वाकई में इतना स्ट्रगल रहता है या थोड़ा आराम भी होता है?
हम्म।
जब आपने बीएसएफ ज्वाइन किया तो दिमाग में क्या था?
मैम, एक दो शब्द हैं, दो दो वाक्य हैं मेरे लिए कि चुपचाप मेहनत करो, उड़ान तय करेगी आसमान किसका है।
हम्म हम्म बहुत बढ़िया। <laughs> काश मुझे भी ये दो शब्द उस समय पता लग गए होते।
जी बिल्कुल।
<laughs>
जब मैं पढ़ रहा था तो मुझे पता नहीं था कि मैं बीएसएफ को ज्वाइन करूंगा,
हम्म
अच्छा।
बट एक जज्बा था मन में कि कुछ ऐसा करूं
हम्म हम्म।
सभी लोग देश की सेवा करते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा बढ़ के करूँ।
हम्म।
और इसी जज्बे को साथ में लेकर के जब मैं चला और आफ्टर ग्रेजुएशन मैंने उन्नीस सौ अट्ठानवे में बीएसएफ को ज्वाइन किया और तब से लेकर आज तक का सफ़र बहुत ही अच्छा रहा।
हम्म।
मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि बीएसएफ एक सिर्फ जॉब नहीं है, बीएसएफ में काम करना, it is more than a profession, it is a way of life.
हम्म। हम्म। hmm. ये एक तरह का मतलब जैसा कि आप लोग कहते भी हैं, बीएसएफ का मोटो भी है जीवन पर्यंत कर्तव्य, तो ये एक बहुत बड़ा कर्तव्य है राष्ट्र के प्रति और नागरिकों के प्रति।
बिल्कुल बिल्कुल आपने सही बोला, बहुत ही सही बात बताया कि मंजिलें क्या है, रास्ता क्या है, हौसला हो तो फासला क्या है।
हम्म।
अगर आपके अंदर हौसला है तो आप किसी भी फासले को तय कर सकती हैं।
हम्म। अच्छा सर, ये जानना चाहूँगी स्कूल में आपने किस स्ट्रीम से पढ़ाई की?
मैं मैं जहाँ से बिलोंग करता हूँ, मैं बिहार के एक मुंगेर जिला है, उसका एक छोटा सा गाँव है रतैठा।
हाँ। जी।
अपनी प्रारंभिक शिक्षा मैंने वहाँ से शुरू की थी और जब मैं ग्रेजुएशन में पहुँचा तो मैं अपने बड़े भाई के साथ रह करके पढ़ाई की।
हम्म।
मेरे बड़े भाई Shri Muralidhar Pathak, he is my mentor, he is my teacher, उन्होंने मुझे सिखाया और मेरा स्ट्रीम था फिजिक्स
अच्छा।
हम्म।
और मैं फिजिक्स में गोल्ड मेडलिस्ट भी हूँ, लेकिन अल्टीमेटली मुझे यहाँ पहुँचना था और मैं यहाँ पहुँचा।
वाह।
तो आपका जो वो अनुभव रहा था, जो गोल्ड मेडल आपने अपने मेहनत से कमाया था, देखिए ना वो यहाँ काम आ रहा है। और अनुभव कभी भी किसी भी चीज का लिया जाए, जैसे हमारे पेरेंट्स भी कहते हैं कि आप कुछ भी सीखो, सीखना चाहिए, सीखते रहिए, एज अ लर्नर बन के रहिए, आपको कहीं ना कहीं काम जरूर आएगा।
हम्म हम्म।
फर्स्ट दिसंबर को रेजिंग डे है बीएसएफ का और जैसा कि हम जानते हैं निशा, 1965 को गठन किया गया था। मैं गलत तो नहीं बोल रही ना पाठक जी?
बिल्कुल आप सही बोल रही हैं,
<laughs> और के एफ रुस्तम जी के नेतृत्व में किया गया था गठन बीएसएफ का। और इस साल बीएसएफ अपना फिफ्टी एट्थ स्थापना दिवस सेलिब्रेट कर रहा है। तो क्या तैयारियाँ चल रही हैं और कहाँ पे चल रही हैं? मुझे तो ये भी पता लगा है कि इस बार दिल्ली में नहीं है, अमृतसर में सेलिब्रेशन हो रहा है।
बिल्कुल आपने सही बोला मैम। इस बार बीएसएफ जो है फिफ्टी एट्थ रेजिंग डे अपना मनाने जा रहा है और ये दूसरी बार है बीएसएफ के इतिहास में जबकि बीएसएफ की रेजिंग डे दिल्ली से बाहर इस बार अमृतसर में मनाया जा रहा है।
हम्म।
हम्म हम्म।
अमृतसर जैसा जानते हैं कि पंजाब के में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट सिटी है और वहाँ से कुछ ही दूरी पर बहुत ही आइकॉनिक प्लेस है अटारी, जहाँ पर
जी। अटारी बॉर्डर।
हम्म।
कि हमारा बहुत ही ज्वाइंट एक रिट्रीट सेरेमनी होता है हमारे काउंटर पार्ट के साथ में, उसका बहुत ही नाम है, बहुत ही उसका प्रसिद्धि
हम्म।
सच में।
है।
हम्म।
तो अमृतसर में इस बार मनाया जा रहा है और पूरे फैनफेयर के साथ मनाया जा रहा है, जिसकी तैयारी भी जोरों शोरों से चल रही है। और बीएसएफ अपनी स्थापना जो है फिफ्टी एट्थ स्थापना दिवस एक दिसंबर को मनाएगी सर, लेकिन इसका जो बीएसएफ का रेजिंग डे परेड है वो चार दिसंबर को अमृतसर में गुरु नानक गोविंद गुरु नानक यूनिवर्सिटी में मनाया जाएगा।
हम्म।
एक चीज और है निशा, पता है जैसे बीएसएफ अ, सीमा सुरक्षा बल है, जो इसमें पुरुष अधिकारी होते हैं उनको सीमा प्रहरी कहते हैं, और जो महिलाएँ होती हैं उनको आ, सीमा भवानी कहा जाता है।
हाँ। हम्म।
बहुत इंटरेस्टिंग है। और ये जो सीमा भवानी है, रेजिंग डे में भी कुछ स्टंट करने वाली है, इसके बारे में हम जरूर बात करेंगे Deputy Commandant Rajkumar Pathak ji से।
हाँ।
एक छोटा सा म्यूजिकल ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आते हैं।
हम्म। हाँ हाँ, वाई नॉट। और ये बातचीत इसी तरह ज- जारी रहेगी। आप अपने मैसेजेस, अपने संदेश हम तक पहुंचाते रहिए। आप जो भी कहना चाहते हैं हमारे गेस्ट के बारे में, अगर उनसे कोई सवाल आपके दिल में आता है वो भी आप हमें पूछ सकते हैं। हमारे नंबर है 99900 60 506। अभी हम एक खूबसूरत गाना आपके लिए चला रहे हैं, जल्दी वापस आ जाइए आप हमारे पास। ये है कार्यक्रम Watan Ke Rakhwale. और Watan Ke Rakhwale कार्यक्रम में हम हैं रमा और निशा, और हमारे साथ हमारे खास guest Rajkumar Pathak ji, deputy commandant BSF headquarters Delhi PRO. Welcome to the show sir once again. और रमा, बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं, इवन मुझे तो देवमान का मैसेज आया है and he is in trade fair right now, और वहाँ पर भी Watan Ke Rakhwale कार्यक्रम सुन रहे हैं।
अच्छा, अच्छी बात है। और मैं ये भी बताना चाहूंगी निशा कि जैसा कि सभी जानते हैं जो हमारे रेगुलर लिसनर्स हैं, लेकिन कुछ ऐसे लिसनर्स भी हैं जो पैसिव लिसनर्स हैं जिनको नहीं पता, तो उनको भी बताना चाहूंगी कि ट्रेड फेयर में क्या कुछ चल रहा है उसका अपडेट भी हम टाइम टू टाइम देते रह रहे हैं।
हाँ। हम्म हम्म हम्म।
तो अगर सुनना है तो Rainbow इंडिया 102.6 एफएम पर बने रहिए।
बिल्कुल देते रहते हैं। यही एक जगह है आपके लिए। और साथ ही साथ पूरे भारतवर्ष में आप हमें सुन रहे हैं न्यूज ऑन एयर ऐप के जरिए। और साथ ही हमें आरती मिश्रा का भी मैसेज आया है, she is saying welcome and good evening all of you, और प्रोग्राम बहुत अच्छा चल रहा है। और हमारी ये हमारे जो गेस्ट हैं खास तौर पर राजकुमार जी, उनकी इंस्पायरिंग स्टोरी सुनने के लिए एवरीवन इज रेडी।
<laughs> और अगर आप भी जुड़ना चाहते हैं, कुछ भी कहना चाहें, प्रोग्राम कैसा लग रहा है, या अभी कुछ ही देर में हम वो क्वेश्चन भी करना, करने वाले हैं जिसकी वजह से गिफ्ट हैम्पर तो मिलेगा, लेकिन हमारी जो नॉलेज है उसमें भी इजाफा होगा।
हाँ। हम्म। करेक्ट।
99900 60506 यही है नंबर। राजकुमार जी, जैसे मैंने ब्रेक में जाने से पहले आपसे पूछा था कि सीमा प्रहरी और सीमा भवानी अलग अलग रोल है क्या दोनों का, लेकिन रेजिंग डे में सीमा भवानी काफी कुछ करने वाली हैं, क्या कुछ रहेगा खास?
हम्म।
यस मैम, सीमा प्रहरी हम सभी हैं, जितने भी बीएसएफ के नुमाइंदे हैं सभी सीमा प्रहरी हैं। हमारी एक stunt bikers all women group है जिसको हम सीमा भवानी के नाम से जानते हैं।
हम्म।
ये बहुत ही फेमस स्टंट बाइकर्स ग्रुप है जो कि दो सौ, दो हज़ार अठारह में राजपथ के ऊपर पहली बार इन्होंने अपना स्टंट दिया था और जिसको काफी सराहा भी गया था।
हम्म। जी जी।
और पिछले भी रेजिंग डे में इन्होंने जैसलमेर में भी माननीय गृह मंत्री के समक्ष अपना प्रदर्शन किया था और इस बार फिर से अमृतसर में और वहां के लोगों के बीच में इस रेजिंग डे परेड में अपना बहुत ही शानदार प्रदर्शन करने जा रही हैं। और इसके टीम कैप्टन जो हैं वो इंस्पेक्टर हिमांशु सिरोही हैं और वो इस बार इस पर परफॉर्म करेंगी। और सीमा भवानी एक ऐसा पहल है जो कि महिला सशक्तिकरण को जागृत करता है, जो महिला, महिला सशक्तिकरण का द्योतक है।
हम्म।
महिला सशक्तिकरण की जब बात करते हैं तो बीएसएफ में काफी महिलाएँ हैं जो कि आज अपने मेल काउंटर पार्ट के साथ कंधे से कंधे मिलाकर हर जगह पर ड्यूटी कर रही हैं।
हम्म
उन्हीं के बारे में जब अभी इंटरनेशनल विमेंस डे था तो मैंने कुछ पंक्तियाँ लिखी हैं और जिसको कि मैंने अपने बीएसएफ के ट्विटर हैंडल पर भी उसको डाला था।
जी।
कुछ पंक्तियाँ मैं आपको सीमा भवानी के बारे में बताना चाहूँगा।
जी जरूर।
जो डरे नहीं बाधाओं से, जो डिगे नहीं मुश्किल राहों से, प्रतिपल जो गुंजित है राष्ट्र की वीर गाथाओं से, नमन करें उस शक्ति को जो बन सीमा पर सीमा भवानी है। राष्ट्र सेवा में घर चौखट वो छोड़ गई, अब हुई गाँव गली वो बीरानी है। डटी खड़ी बन काल शत्रु की, सीमा पर सीमा भवानी है। दिन रात खड़ी निडर सीमा पर अब राग प्रलय का तानी है, अडिग अटल अपने लक्ष्य पर सीमा पर सीमा भवानी है।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और मुझे लगता है निशा कि बीएसएफ में आ, मतलब <laughs> हमारे सीमा प्रहरी ही नहीं है बल्कि बहुत क्रिएटिव लोग हैं।
हम्म तो बस कुछ ऐसा ही सवाल अब पूछ लेते हैं हम अपने श्रोताओं से, है ना?
जी बिल्कुल।
<laughs> तो जो वही महिला काउंटर पार्ट होती है, देखिए जैसे कि सर ने बताया, महिलाओं का भी बीएसएफ में, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस में पूरा योगदान रहता है। फिफ्टी फिफ्टी परसेंट समझ लें सर? <laughs> नहीं, थोड़ा कम है, बट यस लगातार बढ़ रहा है।
और उम्मीद कर रहे हैं कि आने वाले समय में फिफ्टी फिफ्टी हो जाएगा।
हाँ हाँ, दैट्स ग्रेट. तो फिर अब आप सवाल, हमारा आज आपसे सवाल यही है कि आपको बताना है जो हमारी महिलाएँ बीएसएफ की जब जो बॉर्डर पर जो पहरा दे रही हैं आपकी सुरक्षा के लिए, हमारे परिवार की सुरक्षा के लिए, उनको किस नाम से बीएसएफ में जाना जाता है? हाँ रमा,
और हाँ, किस नाम से जाना जाता है अभी हमने जिक्र किया भी है।
बार बार किया है।
हाँ, और ये देखना है हमें कितना ध्यान से आप ये प्रोग्राम सुन रहे हैं। Triple nine double zero six zero five zero six यही है नंबर और आप हमें मैसेज कीजिए। अब एक चीज़ और जानना चाह रही थी मैं आपसे कि अगर हम 1971 में बांग्लादेश लिबरेशन वॉर की बात कर रहे हैं, बीएसएफ की काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका रही। वहीं 1999 में करगिल युद्ध में बीएसएफ के बीएसएफ ने जो भारतीय सेना थी उसमें शामिल होकर युद्ध भी किया था और दुश्मन के छक्के भी छुड़ाए थे। मैं यहाँ ये जानना चाह रही हूँ कि बीएसएफ को क्या कुछ स्पेशल ट्रेनिंग दी जाती है, कुछ अलग तरह की ट्रेनिंग होती है, क्योंकि कभी तो उन्हें सीमा प्रहरी बनना है और कभी उनको युद्ध के समय महान योद्धा भी बनना है, तो क्या कुछ खास या अलग तरह की ट्रेनिंग होती है उनकी?
सीमा सुरक्षा बल में ट्रेनिंग का बहुत ही अहम भूमिका है।
हम्म।
जिस दिन से एक सिंपल सिविलियन जो है वो बीएसएफ को ज्वाइन करता है, उस दिन से कई दर्जे पर, कई स्टेजेस पर उनकी ट्रेनिंग होती है और वो ट्रेनिंग बेसिक ट्रेनिंग से शुरू होता है, लास्ट में कमांडो ट्रेनिंग तक जाता है और हर साल उनकी ट्रेनिंग होती रहती है और बहुत ही रिगरस ट्रेनिंग होती है।
हम्म
इस ट्रेनिंग में जो वहाँ का डिप्लॉयमेंट है, जिस जगह पे हम जा रहे हैं उससे पहले भी ट्रेनिंग होती है कि जिस जगह पे हमारी ड्यूटी हो रही है उसको प्री इंडक्शन ट्रेनिंग बोलते हैं।
आपको जैसे पता है कि बीएसएफ का जो डिप्लॉयमेंट है बहुत ही बहुत ही वैरिड जगह पे है। अगर मैं बात करूँ कश्मीर की ऊंचाइयों पे जहाँ पे बर्फ घिरी रहती है और जहाँ पे टेम्परेचर जो है वो माइनस थर्टी फाइव डिग्री होता है, वहीं पे राजस्थान में अगर मैं बीएसएफ डिप्लॉयड है जहाँ पे कि गर्मियों में प्लस प्लस फिफ्टी डिग्री टेम्परेचर पे उन रेतों पे जाकर के लोग ड्यूटी करते हैं।
चले जाता है। राइट।
तो इन सभी जगहों पे ड्यूटी करना और एक जगह से दूसरी जगह पे जाना, तो ये सब ट्रेनिंग ही है और इतनी रिगरस ट्रेनिंग है जिसमें कि शारीरिक जो क्षमता है उसकी तो परीक्षा होती ही होती है, लेकिन मानसिक दक्षता कितनी है, मानसिक तौर पे कितने हम मजबूत हैं, इसकी ट्रेनिंग बहुत जरूरी है।
हम्म। प्रेजेंस ऑफ माइंड जिस समय जैसी सिचुएशन है, कितनी है, किस तरह से वो ढल सकते हैं, इसकी भी खास ट्रेनिंग दी जाती है।
मेंटल टफनेस बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है।
हम्म।
आप किसी भी परिस्थिति में, चाहे आप जीवन के किसी भी आप पहलू को ले लें, आप अपने दैनिक जीवन में भी देख लें, तो जितना इंपॉर्टेंस आपके मेंटल टफनेस का है, फिजिकल का थोड़ा सा कम है।
हम्म। हम्म, हम्म।
अच्छा, तो सर अब हम और बात करेंगे बीएसएफ किस तरह से आर्मी से बहुत ज़्यादा अलग है। बीएसएफ का जो प्रारूप है, कई बार ऐसा भी देखा जाता है दोनों साथ मिलकर काम कर रहे होते हैं। आपने बहुत सारे एक्सपीरियंसेस हमसे शेयर किए थे, तो वो हम ज़रूर अपने श्रोताओं को बताएँगे उन बातों के बारे में, लेकिन अभी आपकी पसंद का एक गीत सुनना चाहेंगे।
जी, गीत तो बिल्कुल सुनना चाहेंगे, लेकिन उससे पहले क्योंकि तुमने ट्रेनिंग की बात की है ना, कुछ जानने की बात की है, तो मैं एक चीज ये भी जानना चाहती हूँ कि आप खुद कमांडो ट्रेनिंग करवाते हैं, कराई है आपने, और कमांडोज का नाम आकर ना निशा जैसे ही आता है तो एक रफ टफ जो आयरन मैन होते हैं, स्ट्रांग मैन जो होते हैं, वो नजर आते हैं।
हम्म।
तो आपके एक्सपीरियंसेस कैसे रहे, और उन लोगों के एक्सपीरियंसेस तो जरूर टफ रहे होंगे क्योंकि उनको बहुत ज्यादा संघर्ष भी करना था और उस आ, कहीं ना कहीं डर भी रहा होगा उनके दिमाग में, तो उससे भी आगे निकलना था।
हाँ।
तो उसके बारे में भी मैं बात करना चाहूंगी, लेकिन तुम म्यूजिकल ब्रेक लेना चाह रही हो शायद एक।
बिल्कुल, और वो गाना पसंद होगा हमारे गेस्ट की पसंद का। <laughs>
यस, मेरा एक पसंदीदा गीत है एक अंधेरा लाख सितारे, वो आप आखिर क्यों फिल्म से आप उसको सुना दें।
हाँ, और थोड़ा सा बताइए गाना आपको क्यों पसंद है?
एक्चुअली ये गाना ऐसा है जिसमें कि आप जब थोड़े से आप डीमोटिवेट होते हैं या थोड़ी सी निराशा कहीं आती है, तो ये बहुत आपको संबल देता है, बहुत ताकत देती है आगे बढ़ने के लिए, और इसको हर आदमी को सुनना चाहिए।
हम्म। हम्म।
इस समय आप आकाशवाणी दिल्ली से सुन रहे हैं विशेष कार्यक्रम Watan Ke Rakhwale, प्रायोजक Ardh Sainik Welfare Trust.
हम हैं अर्ध सैनिक, हम हैं अर्ध सैनिक, हम हैं अर्ध सैनिक।
Rainbow India 102.6 एफएम, पाँच बजकर पैंतीस मिनट बस होने वाले हैं। मैं हूं आपके साथ रमा पांडे, मेरे साथ हैं निशा। और जैसा कि हमने आपसे पूछा, बीएसएफ में जो महिला अधिकारी होती हैं, महिलाएं होती हैं, काम करती हैं, उनको क्या कहा जाता है, आपको बताना है triple nine double zero six zero five zero six पर।
वैसे रमा, बहुत सारे सही उत्तर हमें ऑलरेडी मिल चुके हैं सती।
नहीं, हम थोड़ा सा इंतजार करेंगे और
<laughs> हाँ, बट मैं बता नहीं रही हूँ अभी सही जवाब क्या है, वो तो आप ही को भेजना है और लोगों को हमारे कार्यक्रम के साथ जुड़ना है। सतीश वासन जी ने बिल्कुल सही सब जवाब दिया है। देवमान जो कि इस वक्त ट्रेड फेयर में थे, उन्होंने भी सही उत्तर भेजा है।
और कुछ लोगों ने अपना नाम नहीं लिख के भेजा है और बहुत सारे गलत उत्तर भी आए हैं। हाँ।
अच्छा चलिए इस बहाने पता तो चल रहा है कि आप कितना ध्यान से इस प्रोग्राम को सुन रहे हैं।
करेक्ट।
तो मैं मुझे लग रहा है कुछ देर के लिए हम टीचर बन गए और एग्ज़ाम हमने रख दिया है सामने।
<laughs> पाठ पढ़ाने के बाद उसी में से ही अनसीन पैसेज या सीन पैसेजेस करके जब हम उत्तर पूछे जाते हैं तो कुछ ऐसे ही यहाँ पर हो रहा है।
जी। अचानक पूछ लिया जाता था।
करेक्ट।
और जैसे कि हमने ब्रेक में जाने से पहले पूछा था राजकुमार जी किस तरह की ट्रेनिंग रहती है कमांडोज की? क्योंकि मैंने सुना है कि कमांडोज की ट्रेनिंग बहुत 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 डिफ़िकल्ट होती है।
यस मैम, एक्चुअली मैंने खुद कमांडो ट्रेनिंग जो 2001 में किया था और उसके तुरंत बाद जो है उस समय ऑप पराक्रम चल रहा था। और पराक्रम में मेरी बटालियन जो थी वो कुपवाड़ा, जम्मू कश्मीर में कुपवाड़ा की जगह पे थी डिप्लॉयमेंट, और वहाँ पे मैंने कमांडो प्लेटून को लीड किया। उसके बाद फिर मुझे एक असाइनमेंट मिला कमांडो इंस्ट्रक्टर के रूप में बीएसएफ एकेडमी टेकनपुर ग्वालियर में, जहाँ पर कि मैं 2003 से लेकर 2006 तक कमांडो इंस्ट्रक्टर रहा। जो कमांडो के ट्रेनीज होते हैं जब वो हमारे पास आते हैं और उनको जब कमांडो ट्रेनिंग के लिए हम लोग तैयार करते हैं तो जब वो निकलते हैं कमांडो बन करके तो उनके पास तीन चीजें होती हैं। एक तो कॉन्फिडेंस बहुत जबरदस्त होता है, उनका जो फिजिकल स्टैंडर्ड है पहले से बहुत इन्हेंस होता है, और
हम्म
हम्म।
जैसा कि मैंने बताया आपको मेंटल टफनेस वो बहुत ही अच्छा होता है।
हम्म हम्म।
हम्म
तो ये तीन चीजों को लेकर के हम चलते हैं। उसके साथ में कई ऑपरेशंस होते हैं जिसको हम करवाते हैं। उसके बाद कुछ सर्वाइवल्स की ट्रेनिंग होती है, कुछ फिजिकल की ट्रेनिंग होती है, कुछ अनआर्म्ड कॉम्बैट्स होते हैं जो हम उनको सिखाते हैं वहां पे।
हम्म।
और सर्वाइवल की टेक्निक्स में हम सिखाते हैं किस तरह से ऑफ द लैंड आप सर्वाइव कर सकते हैं। कमांडो से कई ऑपरेशंस होते हैं जिसमें बहुत प्रिसीजन चाहिए, उस प्रिसीजन्स को हम सिखाते हैं।
हम्म हम्म।
इसके अलावा हम एक्सप्लोसिव हैंडलिंग के बारे में बहुत एक्सटेंसिवली बताते हैं कि अगर एनिमी कंट्री में जाकर के या जहां भी टारगेट एरिया वहां पे जाकर किसी टारगेट को डिस्ट्रॉय करना हो तो किस तरह आप उतना दूर जाएंगे, वहां सर्वाइव करेंगे, उस टारगेट को डिस्ट्रॉय करेंगे एक्सप्लोसिव से, then you fall back to your own territory.
हाँ। हम्म हम्म।
तो ये सारी चीजें उसमें चलती है जिसमें कि बहुत ही, और ये ऐसा होता है जिसमें आपके पास समय नहीं होता है,
हम्म। हम्म हम्म।
हम्म
ये ट्रेनिंग कंटिन्यूस चलती रहती है, कंटिन्यूस चलती रहती है।
और इन ट्रेनिंग्स के बारे में सर मैंने सुना है कि फिजिकली चैलेंजिंग तो बहुत ज़्यादा होती हैं, साथ ही साथ इमोशनली चैलेंज भी इनको बनाया जाता है, लोगों को कि इमोशंस भी एक तरह से ग्रिल किए जाते हैं, वो कैसे होता है?
किस तरह से अपने इमोशंस पे काबू किया जाए वो भी सिखाया जाता है।
हाँ हाँ शायद।
हाँ आपने जिस
यही तो मैंने बताया कि ऐसे सिचुएशन क्रिएट किया जाता है जहां पर कि आप बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे कि मैं टूटने वाला हूं,
देखिए। हाँ हाँ।
जी जी।
लेकिन वहां पे वो जो चीज है, एक स्पार्क है जो कि आता है आदमी के अंदर, नहीं, we have to get up and fight for the country.
हम्म
और उस समय फिर वही जो मेंटल टफनेस है ना, वो
हम्म हम्म
हम्म।
उनके काम आता है। और
मुझे भी चाहिए ये मेंटल टफनेस तुम्हें चाहिए निशा? हमें भी।
बिल्कुल मुझे भी चाहिए।
अच्छा ऐसा कुछ हो सकता है जो सिविलियंस हैं हम जैसे लोग हैं नागरिक उनको भी इस तरह की कुछ ट्रेनिंग दी जाए?
अभी फिलहाल तो बीएसएफ में ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है, बट अगर आप चाहें तो ऐसे कई
गर्मियों की छुट्टियों में जैसे होती है ट्रेनिंग कुछ उस तरह का। मुझे लगता है कि जिस तरह से आजकल चेंजेस आ रहे हैं हमारे लाइफस्टाइल में, लाइफ में, तो मुझे लगता है अगर हमारा माइंड स्ट्रांग है तो हम डिसीजन मेकिंग में किसी भी तरह की हमें प्रॉब्लम नहीं आएगी और लाइफ बहुत अच्छे से ईजी हो जाती है, सहज हो जाती है।
हम्म हम्म। हाँ। करेक्ट। हम्म।
तो आई थिंक इस तरह की ट्रेनिंग अगर हो जाए सिविलियंस के लिए भी तो इससे बड़ी बात नहीं होगी।
कोई बड़ी बात नहीं होगी सच में। और आप ब्रेक में जाने से पहले या गाना सुनवाने से पहले हमने आपसे पूछना चाहा था कि बीएसएफ का प्रारूप क्या होता है। जैसे कि आप बता रहे थे कई जगहों पर आर्मी के साथ खड़े रहकर कंधे से कंधा मिलाकर कर बीएसएफ काम कर रही होती है, वो सब कैसे होता है?
मैम थोड़ा सा संक्षिप्त में आपको बीएसएफ के बारे में बताना चाहूंगा कि बीएसएफ क्या चीज है।
Sure.
BSF actually ministry of home affairs के अंदर में CAPF central armed police forces के तहत आता है और इस जैसा आप सबने बताया कि इसका इसका जो स्थापना था एक, एक दिसंबर 1965 को किया गया था और उस समय बीएसएफ जो है सिर्फ 25 बटालियन के साथ इसको इसकी स्थापना की गई थी और आज बीएसएफ 193 बटालियन के साथ तकरीबन दो लाख सड़सठ हजार जनशक्ति का एक बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन बन गया है।
Great sir, great.
और मुझे कहते हुए बड़ा फक्र महसूस हो रहा है कि दुनिया का सबसे बड़ा सीमा रक्षक बल है और इसका जो मोटो है वो है जीवन पर्यंत कर्तव्य।
बल है, राइट।
1971 वॉर में जो इसके काम किए गए थे बीएसएफ के द्वारा, जो हमारे जवानों और हमारे अधिकारियों ने जो काम किया था सीमा प्रहरियों ने, उसके बाद इसको एक अलग लाइन, टैग लाइन मिला जिसको बोलते हैं हम लोग भारत की प्रथम रक्षा पंक्ति।
हम्म।
राष्ट्र प्रथम है और हम राष्ट्र के प्रथम रक्षा पंक्ति।
हम्म। जी।
ये एक टैग लाइन जिसको मैंने खुद लिखा, लेकिन बीएसएफ का अपना है कि India first line of defence. Ma'am ये एक ऐसा बॉर्डर गार्डिंग फोर्स है जिसका अपना खुद का आर्टिलरी विंग है, अपना खुद का एयर विंग है, अपना खुद का वाटर विंग है, अपना खुद का कैमल कंटिंजेंट है, अपना खुद का हॉर्स है, अपना खुद का डॉग स्क्वाड्स है।
हम्म।
एनटीसीडी जहां पे नेशनल ट्रेनिंग सेंटर डॉग्स का ट्रेनिंग है, जहां पे डॉग्स को ट्रेन किया जाता है।
हम्म।
हमारा अपना इक्वेस्ट्रियन विंग है जहां पे अभी चल रहा था कुछ दिन पहले, दो दिन पहले all India police duty meet equestrian का चल रहा था।
हम्म।
तो ये सारी इतनी वर्सेटिलिटी वर्सेटिलिटी है, इतने इतने सारी विविधताएं हैं बीएसएफ के अंदर में।
जी। हम्म।
और बीएसएफ कश्मीर की वादियों से शुरू करें अगर हम पीर पंजाल की रेंजेस से, तो वहां से लेकर के ईस्ट वेस्टर्न बॉर्डर पे जम्मू, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, रन ऑफ कच्छ, ये पाकिस्तान के साथ लगते हुए सीमाओं पे से डिप्लॉयड है। और बांग्लादेश की पूरी सीमाएं जो बांग्लादेश के साथ लगती हुई है उस पर बीएसएफ डिप्लॉयड है।
हम्म।
हम वेस्ट बंगाल और असम, मेघालय, इन सारी जगहों पर, त्रिपुरा, इन सारी जगहों पे बीएसएफ डिप्लॉयड है। तो कुल मिलाकर के बीएसएफ का जो डिप्लॉयमेंट है आज की डेट में तकरीबन 6400 किलोमीटर का इंटरनेशनल बाउंड्री को बीएसएफ मैन करती है।
हम्म।
और जैसा कि आपने बताया कि आर्मी के साथ लाइन ऑफ कंट्रोल जो कश्मीर में है, जहां पर कि जिसको हम लाइन ऑफ कंट्रोल बोलते हैं, उस जगह पर आर्मी के ओवरऑल ऑपरेशनल कंट्रोल के अंदर में सीमा सुरक्षा बल के जवान हम सभी जो है वहां पे उनके साथ एक साथ मिल करके हम लोग वहां पे काम करते हैं और ऑपरेशन को अंजाम देते हैं। एक सिचुएशन आता है मैम जब पीस होता है, जब शांति होती है, फिर उसके बाद वॉर, हॉट वॉर का सिचुएशन होता है और एक सिचुएशन होता है नो वॉर नो पीस।
हम्म हम्म हम्म।
हमें इन तीनों सिचुएशन के लिए तैयार रहना पड़ता है और हम इसके लिए तैयार रहते हैं।
Rainbow India 102.6 FM show है Watan Ke Rakhwale और इस समय हमारे साथ हैं बीएसएफ हेडक्वार्टर दिल्ली से पब्लिक रिलेशन ऑफिसर यानी जनसंपर्क अधिकारी Deputy Commandant Rajkumar Pathak जी। बहुत सी बातें होने वाली हैं और जैसा कि आपने कहा कि आपके बीएसएफ के पास डॉग विंग्स और कैमल विंग्स भी हैं और पता है निशा, माननीय प्रधानमंत्री जी ने मन की बात में कहा था कि क्या ऐसा कुछ हो सकता है कि जो हमारी चाहे आर्म फोर्सेस हों, पैरामिलिट्री फोर्सेस हों या फिर बीएसएफ है, आईटीबीपी है, उनके पास जो विदेशी नस्ल के डॉग्स हैं, श्वान हैं, उनकी जगह क्यों ना देसी नस्ल के श्वान हो जाएं, उनको ट्रेनिंग दी जाए तो कितना अच्छा हो जाए।
हम्म। हाँ। हम्म हम्म। हाँ।
तो बीएसएफ ने इनिशिएटिव लिया और फिर क्या हुआ, ब्रेक के बाद बताएंगे डेप्यूटी कमांडेंट राजकुमार जी।
अपने आप। अच्छा। और ये उनके माध्यम से बताएंगे। और कल तो मन की बात यहाँ पर सब सुन ही सकेंगे आकाशवाणी के सभी चैनल्स पर, न्यूज ऑन एयर ऐप के माध्यम से जर, जरूर जुड़िएगा मन की बात कार्यक्रम के साथ।
जी।
हमारे प्रधानमंत्री साहब सबको संबोधित करते हैं और फिलहाल वो मैसेजेस हम सभी को सुनवाते हैं जो Watan Ke Rakhwale कार्यक्रम में जुड़ने के लिए हमें भेजे जाते हैं। और आइए देखते हैं आप ही की बात, आप ही के दिल से निकली बात हमारे देश के फौजियों के लिए।
नमस्ते मैम, सोनू सैनी आकाशवाणी केंद्र मेरठ से मैम। मैम ये प्रोग्राम मुझे Watan Ke Rakhwale बहुत अच्छा लगता है और मैम मैं अपने भारतीय सैनिकों को, सोल्जर्स को मैम सैल्यूट करता हूँ और जय हिंद बोलता हूँ उनको मैम। प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है Watan Ke Rakhwale और शुरू से ही सुन रहे हैं जब से चालू हुआ है, अगस्त में शुरू हुआ था मैम ये प्रोग्राम। इंडियन आर्मी मैम अपने सैनिकों पे हमें बहुत गर्व है और हम बेफिक्र होकर मैम उन्हीं की वजह से कहीं भी अपने देश में आजाद रहते हैं मैम। बिल्कुल।
मेरा नाम विकास है मैम, मैं इस्लामाबाद छिलौरा मेरठ से बोल रहा हूँ मैम। Watan Ke Rakhwale जो प्रोग्राम है मैम हमें बहुत अच्छा लगता है मैम। पहले मैम हर संडे सुनते थे हम इसको, अब हर शनिवार में आना शुरू हुआ है पाँच बजे से मैम, अब अब भी सुनते हैं हम और फुल तैयारी में है मैम। सभी फौजी भाइयों के हमारी तरफ से जय हिंद और सैल्यूट करता हूँ मैम मैं उनको सभी को।
मैं दिनेश बोल रहा हूँ कालका जी साउथ दिल्ली से। मैं तो यही कहना चाहूंगा, वो अपना सेक्रीफाइस करके हम लोग यहाँ सो रहे होते हैं और वो हम लोगों के लिए जाग रहे होते हैं। मैं मतलब इस प्रोग्राम के माध्यम से, आकाशवाणी के माध्यम से Watan Ke Rakhwale और देश के जवानों को सैल्यूट करना चाहता हूँ। Watan Ke Rakhwale एक बहुत अच्छी मतलब ये हमारी FM Rainbow आकाशवाणी की पहल है, एक इनिशिएटिव जो लिया है, ओवरऑल इट्स वेरी गुड।
तो अगर आप भी अपने मैसेजेस हमारे भारतीय सैनिकों को देना चाहते हैं, दिल की कोई भी बात है, जज्बात हैं, शेयर करें triple nine double zero six zero five zero six. हम आपको कॉल करेंगे और आपसे बात करेंगे इसी शो में।
स्वागत है सभी श्रोताओं का और मैं Rajkumar Pathak, deputy commandant border security force से।
जैसा कि अभी रमा जी ने ब्रेक से जाने से पहले बताया था कि बीएसएफ का अपना डॉग स्क्वाड है। बीएसएफ का एक national training centre for dogs जो है वो ये सब एकेडमी टेकनपुर में है, जहाँ पे कि हम कुछ अपने श्वानों को जो प्रशिक्षण देते हैं। माननीय प्रधानमंत्री के आह्वान पर हम लोगों ने किया कि इस बार से हमने जो देसी नस्ल के डॉग्स हैं, जैसे रामपुर हॉन्ड हो गया, मुधौल हॉन्ड हो गया, और भी कुछ देसी नस्ल हैं, उनको हमने ट्रेनिंग देना शुरू किया और वो बहुत अच्छी तरह से ट्रेन हुए।
हम्म। हम्म।
तो अभी जो राष्ट्रीय एकता दिवस इकतीस अक्टूबर को खत्म हुआ था केवड़िया में, वहां पे माननीय प्रधानमंत्री के सामने में हमारे उन श्वानों ने बहुत ही अच्छा प्रदर्शन दिया और माननीय प्रधानमंत्री द्वारा बहुत अच्छे से सराहा गया उनको।
हम्म। जी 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 अभी हुआ था। हम्म। जी।
तो ये एक अपने आप में एक आत्मनिर्भर भारत का बहुत बड़ा परिचायक है कि किस तरह से हम कर सकते हैं।
हाँ। जी। और उनको काफी खुशी भी हुई होगी कि जो बात उन्होंने कही थी आपने बीएसएफ ने इनिशिएटिव लिया और उस बात को आगे बढ़ाया और बहुत अच्छा आइडिया था।
और
तो क्या कुछ ट्रेनिंग वगैरह जो थी हमारे जो देसी श्वान थे, डॉग्स थे, अ, कुछ स्पेशल मतलब अ, कुछ आपको फर्क नजर आया विदेशी और देसी श्वान में?
मैम, ये जो आत्मनिर्भर भारत की बात है, जब माननीय प्रधानमंत्री जी ने अपनी मन की बात की तो उसके बाद हमारे महानिदेशक Shri Pankaj Kumar Singh, director general border security
हाँ।
hmm hmm.
force, उन्होंने अपनी तरफ से इसके इनिशिएटिव को लिया और उन्होंने बहुत उनके गाइडेंस में, उनके उसमें पूरा ये प्रोग्राम चला और उन्होंने इस चीज़ को पूरा करवाया और बहुत सही समय पे हुआ।
हम्म।
और ये जो डॉग्स के बारे में बताना चाहता हूँ, भारतीय नस्ल के जो डॉग्स हैं इतने अच्छे हैं, इतने अच्छे हैं, चाहे आप उनको पेट्रोल डॉग्स यूज करो, अटैकर डॉग्स में यूज करो या स्निफर्स में करो, उनका जो सक्सेस रेट है वो
वाह।
हम्म।
विदेशी मूल से ज़्यादा अच्छा है।
अच्छा।
हम्म।
ये ये एक अचंभित करने वाला सच है और ये सच है बिल्कुल कि अगर 50 में से तीन मौके पे हो सकता है कि विदेशी नस्ल के डॉग्स जो
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
हाँ हाँ हाँ।
है वो फेल कर जाएं, बट इंडियन ब्रीड्स के डॉग्स जो है वो फेल नहीं होते हैं।
<laughs> भारतीय भारतीय है।
<laughs> ग्रेट।
देखिए कितनी चीजें यहाँ पर खोजी गई, लोग इसीलिए तो पहुंचे यहाँ पर कि भारत में
हम्म।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
कुछ ऐसा है। 1976 से जहां तक मुझे नॉलेज है, जो बीएसएफ का ऊंट का दस्ता है और बीएसएफ बैंड है, उसने गणतंत्र दिवस परेड में शामिल हुए थे।
हम्म।
बहुत बार आकाशवाणी के माध्यम से मौका मिला है कमेंट्री करने का रिपब्लिक डे में, और जब देखते हैं ना निशा कि जिस तरह से बैंड बीएसएफ का आ रहा है, कदम से कदम मिलाते हुए, ताल से ताल मिलाते हुए, और पीछे बहुत खूबसूरत अ, सजा हुआ ऊंट का दस्ता, अरे बहुत ही मतलब चार चांद लगाता है वो उस चीज को।
हम्म। हाँ। हाँ। ऊँटों का दस्ता पूरा, बहुत सुंदर। <laughs> सच में।
तो ये ये जैसा कि आपने पहले भी कहा कि कहीं रेगिस्तान का इलाका है, तो राजकुमार जी कितना मुश्किल होता है जवानों के लिए बीएसएफ के कोप अप करना कैमल से, क्योंकि सुबह और शाम तो राजस्थान में ठंड है, लेकिन दोपहर के टाइम में बहुत गर्मी होती है, रेत की आंधियां भी चलती हैं, तो बड़ा मुश्किल होता होगा।
हम्म। सभी के लिए।
यस मैम, मुश्किलात तो हैं, इसमें कोई शक नहीं है, बट अमृता प्रीतम जी की एक पंक्ति है जो आपको बताना चाहूंगा।
सुनाइए।
पैर खोलो तो धरती अपनी है, पंख खोलो तो आसमान।
बहुत बढ़िया।
बहुत बढ़िया। <laughs>
मुश्किलात तो हैं, चैलेंजेस हैं, बट वो एडवेंचर्स में टर्न, टर्न हो जाते हैं अगर आपके दिल में है।
तो हमारे जवान किसी, अरे वाह सर, जवान किसी परेशानी से डरते नहीं हैं, ऐसा ही मैसेज सबके सामने हमेशा लेकर आते हैं। और इस वक्त हमारे साथ एक कॉलर जुड़े हुए हैं जिन्होंने बिल्कुल सही उत्तर दिया है हमारे प्रश्न का। सर बात करिए प्लीज।
हेलो जी जी आपका नाम बताइए।
हेलो Prakash Pushkarna.
Prakash ji, many many congratulations, आपने हमारे पूछे गए सवाल का बिल्कुल सही उत्तर हमें भेजा है। बहुत सारे आज सही जवाब आए हैं रमा। और प्रकाश जी आप कहाँ से हैं?
जी मैडम उदयपुर।
जी, हमारे गेस्ट से और साथ ही साथ हमारे सुनने वाले सभी जवानों से कुछ कहना चाहेंगे आप?
जी मैडम यही कहना है, हम तो इसी भारत के वतन है, क्या कहें मैडम अभी सर इनके।
हाँ।
हम इसी वतन के नागरिक हैं, क्या कह सकते हैं।
जी।
हाँ, सच है, इमोशनल हो गए।
देखिए वो इमोशनल हो गए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए और आपका जो गिफ्ट हैम्पर है आप तक जल्द से जल्द पहुँच जाएगा।
प्रकाश जी बहुत बहुत धन्यवाद इस प्रोग्राम के साथ जुड़ने के लिए।
हम्म,
Thanks a lot.
thank you so much. और
जी निशा, आज 26/11 ये दिन हम नहीं भूल सकते।
हम्म, बिल्कुल नहीं।
2008 को आतंकवादियों ने मुंबई के एक होटल में, कैफे में, मुंबई के कुछ हिस्सों में हमला किया था और हमारे जवान जो राष्ट्र के लिए हमेशा तैनात रहते हैं, जो 24 घंटे कार्यरत रहते हैं, ना सो पाते हैं, ना वो आनंद ले पाते हैं जीवन का जो उनकी वजह से हम ले पाते हैं।
हम्म हम्म,
उन्होंने पूरा प्रयास किया जो मुंबई के होटल में रेस्क्यू बनाए, बंधक बनाए गए थे लोग, उनको किस तरह से छुड़ाया जाए और इस वजह से हमारे कुछ जवान शहीद भी हो गए।
सच में, सच में रमा, एक बहुत बड़ा आतंकवादी हमला था, पूरी मुंबई को हिलाकर रख दिया था। सर आप इस पर कुछ कहना चाहेंगे?
यस मैम, ये एक बहुत बड़ा दुर्घटना था, मैं कह सकता हूँ इसको।
हम्म
2008 की घटना है जिसमें कि मुंबई को एक बार दहला दिया गया था और जो छद्म युद्ध भारत के साथ लड़ा जा रहा था, जो लड़ा जा रहा है, अभी भी जल्दी जारी है, उसका एक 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 ऐसा रूप था जिसमें हमारे कई सिविलियन, हमारे दोस्तों का, हमारे साथियों का उसमें देहांत हुआ और हमारे वीर शहीदों ने भी अपनी जान पे खेल करके किस तरह से उसकी लड़ाई की, अपने आप में एक बहुत बड़ा एक वो है, आप देख सकते हैं इसको।
हम्म
तकरीबन मुझे जहाँ तक मेरी जानकारी है पंद्रह जो है वो मुंबई पुलिस के
पुलिस के थे
हम्म,
कर्मी थे और दो एनएसजीज के हमारे, जिसमें
जी, दो एनएसजी।
कमांडो थे,
मेजर मेजर उन्नी कृष्णन जो थे वो उसमें बहुत बड़े शहीद हुए थे।
शहीद हुए थे। हाँ।
और आ, उनको आज जो है, आज के दिन जब हम यहाँ पे Watan Ke Rakhwale कार्यक्रम करें तो उन सभी बलिदानी वीरों को नमन करते हैं, अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करते
हम्म,
वो इंडिया 102.6 एफएम के पूरे परिवार की तरफ से 26/11 के हमारे सभी जवानों को नमन और उन सभी माता पिताओं को भी नमन जिन्होंने ऐसे सपूतों को जन्म दिया। और निशा, पता है ये जैसा गाना कहता है ना कि कर चले हम, हम फिदा जानो तन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, तो ये वतन वो अब हमें दे गए हैं जिसे हमें आगे बढ़ाना है और एक जरिया बनना है देश को आगे बढ़ाने का।
सच। हम्म, वतन साथी हम्म हम्म, बहुत सुंदर बात कही है रमा, और कुछ ऐसी ही बात सर आपसे सुनना चाहेंगे। आप चलते चलते, क्योंकि कार्यक्रम का समय ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है, क्या कहना चाहेंगे हमारे सभी श्रोताओं से?
हैं। मैम एक्चुअली मैं सबसे यही कहना चाहूँगा, for us
hmm
It is an honour and pride to protect and serve the nation. इससे बड़ा कोई मंत्र नहीं है। और इससे एक मैं रैप अप करना चाहूंगा कि हमारा क्या जज्बा होता है जब हम सीमाओं पे खड़े होते हैं, तो क्या जज्बा लेके देश के साथ खड़े होते हैं।
हाँ। जी।
कोई प्रश्न नहीं, मैं तो सिर्फ उत्तर हूं। समस्या तो कोई नहीं, मैं तो सिर्फ समाधान हूं। बना के अपने जिगर को फौलाद, मैं तो देश का बस पहरेदार हूं, बस पहरेदार हूं।
सच में।
जय हिंद, थैंक यू।
जय हिंद।
जय हिंद।
अभी आप आकाशवाणी दिल्ली से सुन रहे थे विशेष कार्यक्रम Watan Ke Rakhwale. प्रायोजक थे Ardh Sainik Welfare Trust. अगले सप्ताह इसी दिन इसी समय हम फिर उपस्थित होंगे Watan Ke Rakhwale कार्यक्रम की एक और प्रेरक कड़ी लेकर। सुनते रहिए आकाशवाणी दिल्ली।